नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आज हम लोग IP Magnet Valve के बारे में बात करेंगे। IP Magnet Valve ये दो पार्ट इसका होता है, एक आईपी इलेक्ट्रिकल, एक आईपी मैकेनिकल। आईपी इलेक्ट्रिकल जो होता है और आईपी मैकेनिकल, ये दोनों बीपी लाइन से डायरेक्ट जुड़े रहते हैं। यहाँ पे देखिए बीपी लाइन है, बीपी लाइन से इन दोनों आईपी इलेक्ट्रिकल और आईपी मैकेनिकल में प्रेशर पहुँचा हुआ है। रनिंग के दौरान जब गाड़ी चलानी रहती है उस समय आपका आईपी इलेक्ट्रिकल वाल्व के ऊपर जो कॉयल है उसमें परमानेंट सप्लाई जानी चाहिए। इसके वजह से क्या होता है, देखिए इस फिगर के माध्यम से यहाँ पे जो बीपी प्रेशर आईपी इलेक्ट्रिकल के ऊपर रुका हुआ था वो क्या होगा, इस मैग्नेट वाल्व के कॉयल में सप्लाई आने से एनर्जाइज होगा, ये ऊपर उठेगा और रास्ता इसका जाके इस आईपी मैकेनिकल के इस वाल्व को नीचे की ओर दबा देगा, जिसके कारण आईपी मैकेनिकल का ये एग्जॉस्ट पोर्ट बंद रहेगा और आईपी मैकेनिकल पे रुकी हुई हवा वहीं पर रुकी रहेगी। लेकिन अगर किसी कारण से, ये बात ध्यान दीजिएगा, अगर किसी कारण से इसकी सप्लाई आईपी इलेक्ट्रिकल की सप्लाई कट गई यहाँ पे, तो क्या होगा, ये आईपी इलेक्ट्रिकल का जो वाल्व है ये कहाँ आ जाएगा, नीचे की तरफ ट्रैवल करेगा, और जब नीचे ट्रैवल करेगा तो यहाँ से रास्ता बंद हो जाएगा और जो हवा गई हुई है आईपी मैकेनिकल पे, आई के आईपी इलेक्ट्रिकल से, वो वहाँ से क्या होगी, वो वहाँ से इस रास्ते के माध्यम से बाहर निकल जाएगी। और जब ये बाहर हवा निकल जाएगी तो आईपी मैकेनिकल के एग्जॉस्ट पोर्ट जो बंद था वो ऊपर उठ जाएगा और आईपी मैकेनिकल पे रुकी हुई हवा एग्जॉस्ट पोर्ट से बाहर निकल जाएगी, जिससे कि बीपी प्रेशर ड्रॉप होगा और गाड़ी हमारी खड़ी हो जाएगी। तो ये तो रहा इसका काम करने का सिद्धांत कि कैसे ये काम कर रहा है। तो जो आईपी इलेक्ट्रिकल पे करंट आया है वो कैसे आया है, बैटरी का करंट जो आएगा वो सबसे पहले यहाँ पे उसका फ्यूज लगा है, एडिशनल सीसीबीए, फिर हमारा एचबीए है, फिर हमारा सीसीबीए है और फिर हमारा सीसीपीटी है। इसके माध्यम से ये सप्लाई आएगी और यहाँ पे इसको और नीचे बना देते हैं। यहाँ पे हमारा जी आर जीरो से पाँच का कनेक्शन है, साथ ही साथ क्यू वी आर एफ का कनेक्शन है और यहाँ पे सी टी एफ रनिंग का कनेक्शन है। उसके बाद क्यू वी सी डी, फिर क्यू ई एम एस और उसके बाद क्यू थर्टी और सी टी एफ रनिंग का, ठीक। और उसके बाद ये हमारा चला जाएगा कहाँ, आईपी वाल्व यानी आईपी इलेक्ट्रिकल पे। अब आप लोग देखिए, ये हो गया बैटरी, ये हो गया एडिशनल सीसीबीए, ये हो गया आपका एचबीए, ये आपका हो गया सीसीबीए और ये आपका हो गया सीसीपीटी। तो जो आईपी वाल्व को कनेक्शन है वो देखिए, बैटरी का ही कनेक्शन यहाँ पे आना है, बीच में हमारा एडिशनल सीसीबीए लगा है, यानी अगर एडिशनल सीसीबीए मेल्ट हुआ तो भी आईपी की सप्लाई चली जाएगी। एचबीए को अगर हमने जीरो किया तो भी आईपी वाल्व की सप्लाई कट जाएगी। सीसीबीए या सीसीपीटी में से कोई मेल्ट हुआ तो भी आईपी वाल्व की सप्लाई कट जाएगी। और जब हम गाड़ी चला रहे होते हैं तो हमारी सप्लाई इधर से होती हुई सीटीएफ रनिंग के माध्यम से नीचे आएगी और क्यू वी सी डी का यहाँ नॉर्मली क्लोज लगा है, यानी अगर वी सी डी अप्लाई हुआ तो भी ये नॉर्मली क्लोज क्या होगा, ओपन हो जाएगा, क्योंकि वी सी डी अप्लाई होने पे उसकी relay Q V C D energise हो जाएगी, तब हमारा आईपी वाल्व की सप्लाई कट जाएगी। बी पी एम एस जब हम दबाते हैं तो इस Q E M S relay energise होती है, जिससे ये नॉर्मली क्लोज खुलता है और हमारा आईपी वाल्व की सप्लाई कट जाती है। ठीक है, डायनेमिक के समय चूँकि यहाँ पे देखिए सी टी एफ रनिंग का है, तो डायनेमिक के समय ये हमारा जो इंटरलॉक है ये खुल जाएगा और आईपी को क्यू थर्टी के माध्यम से सप्लाई मिलती रहेगी। लेकिन अगर डायनेमिक के दौरान नो टेंशन हो गया, तो चूँकि डायनेमिक के दौरान ये इंटरलॉक खुला हुआ है और नो टेंशन होने पे क्यू थर्टी भी डी एनर्जाइज हो जाएगी, तो भी आईपी वाल्व की सप्लाई कटेगी और बीपी प्रेशर ड्रॉप होगा। साथ ही साथ अगर हम डायनेमिक लगा रहे हैं उस समय हमारा एमवीआरएफ काम नहीं कर रहा है, तो जब एमवीआरएफ काम नहीं करेगा तो क्यूवीआरएफ ये एनर्जाइज नहीं होगी, ये रास्ता बनेगा नहीं, और इस रास्ते जी आर जीरो से पाँच वाला ही रास्ता बना रहेगा, कब तक, पाँच नाच तक। और ये रास्ता तो खुल गया क्योंकि हम डायनेमिक लगा रहे हैं। तो डायनेमिक के समय अगर एमवीआरएफ काम नहीं कर रहा है तो जैसे ही छठा नाच लगाएंगे वैसे ही हमारा आईपी वाल्व डी एनर्जाइज होगा और ब्रेक लगाएगा।
जो मॉडिफाइड सर्किट आई है उसमें एच बी ए के बाद यहाँ सी सी एल एस के थ्रू इसको करंट दे दिया गया है। ठीक, यानी जो मॉडिफाइड सर्किट होगा ये किस सर्किट में है, मॉडिफाइड, मॉडिफाइड सर्किट जो होगी हमारी उसमें सी सी बी ए और सी सी पी टी मेल्ट होने से I P valve की सप्लाई नहीं कटेगी, लेकिन उसमें सप्लाई दी है सी सी एल एस से। अगर सी सी एल एस की सप्लाई कटेगी तो हमारी I P valve D energise हो जाएगा। अब हम बात करते हैं कि ये जो I P valve है, ये फिगर में आपने देखा था कि आईपी मैकेनिकल का जो है उसके ऊपर हमारा एक काक लगा है, इस साइड जो बीपी लाइन से जुड़ा हुआ है, इस पे एक हमारा यहाँ पे क्या लगा है, काक लगा हुआ है। तो हम आईपी मैकेनिकल पे जो काक लगा है बीपी लाइन से आ, आ रहा है, उस काक को तब बंद करते हैं जब ये IP cock माल फंक्शनिंग कर रहा हो या ट्रबल शूटिंग के दौरान जब हम एच बी ए को जीरो पे करते हैं, क्योंकि हमको रिले को की ट्रबल शूटिंग करनी हो, कॉन्टेक्टर की ट्रबल शूटिंग करनी हो या फ्यूज बदलना हो, उन सब में हमको एच बी ए जीरो करना रहता है। तो एच बी ओ जीरो करने से पहले हम इस काक को बंद करते हैं ताकि हमारा प्रेशर ड्रॉप ना हो। साथ ही साथ जब लोको हमारा डेड रहता है पीछे और मल्टी ऑपरेशन में पीछे वाले में IP cock को बंद कर दिया जाता है ताकि बीपी प्रेशर हमारा बने। अब बात करते हैं कि ये IP cock लगा कहाँ है, इसका लोकेशन कहाँ है। तो इसके लोकेशन के लिए जो स्टोन, जो स्टोन इंडिया वाला है आपका, स्टोन इंडिया मेक वाला जो न्यूमेटिक पैनल है, उसमें इसको बोलते हैं three by four inch cutout cock E V या ई ऑब्लिक we या ई थ्री। ठीक है, इस IP cock को ई थ्री डब्ल्यू भी कहा जाता है, इमरजेंसी काक। तो जो स्टोन इंडिया मेक होगा उसमें ये नाम आपको दिख सकता है। जो फेवली मेक होगा, फेवली मेक, इसमें इसको ए ट्वेंटी वन कहा जाता है। और जो नार्स ब्रेम होता है, ब्रेमसे वाली, उसमें इसको बी फोर्टी वन कहा जाता है। फेवली मेक में IP का सबसे लेफ्ट वाला होता है, उसके बगल बीपी का, और सबसे दाहिने तरफ एफपी का होता है। इसके बीच, बीच में है R G, E B, R G, C P, इन सबके काक होते हैं। और जिन लोगों में न्यूमेटिक पैनल नहीं होता है उसमें आईपी वाल जो होता है वो डीवी के पास होता है। और इसको पहचानेंगे कैसे, ये एक साइड इसका पाइपलाइन रहता है और एक साइड पाइपलाइन हवा में खुला रहेगा, जहां से ये क्या करेगा, बीपी को एग्जॉस्ट करेगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा।
और वीडियो पाने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ। Thank you.